हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल basic knowledge में। Very very good morning to all of you. दोस्तों आज का वीडियो क्लास 9th के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जो जो आज एग्जाम देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं मेरी ओर से कि आप सभी का एग्जाम बहुत बढ़िया जाए और बहुत धाकड़ मचा के आप धुआं धुआं कर दे एग्जाम में, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस देखने वाले जो एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है और एक सवाल एग्जाम में पूछा जा सकता है। कुछ कैरेक्टर स्केच है महत्वपूर्ण, अब्दुल कलाम जी का है और कुछ है, ठीक है। और कुछ क्वेश्चंस भी है जो आप एग्जाम में पूछा भी गया है कई बार और इस बार पूछने की प्रबल संभावना। चलिए देख लेते हैं। जितने सारे आपके दोस्त हैं सभी को शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अभी तक मुझसे इंस्टाग्राम में नहीं जुड़े तो Description में उसका भी लिंक दिया है, जल्दी से ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। वहां पर आप लोग मुझसे लाइव बात कर सकते हो। देखो क्या पहला सवाल कि give the character sketch of Albert Einstein. काफी महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों, एग्जाम में आ सकता है, तो मैं समझा दूंगा ताकि आप लोग खुद के शब्दों में लिख सको। देखो क्या है, Albert Einstein had a sharp mind from the very childhood, मतलब बिल्कुल बचपन से ही उसका बहुत ही शार्प माइंड था। आप लोग नाम तो सुने ही होंगे अल्बर्ट आइंस्टाइन का, कैसे नहीं सुने होंगे। तो Albert Einstein had a sharp mind from the very childhood, एकदम बचपन से ही उसके पास बिल्कुल शार्प दिमाग था। His father had not lots of money so that he had take room for room in the, यहाँ पर फॉर्म को हटा दीजिए, in the poorest quarter of Munich, ठीक है। उसके पास, उनके पिताजी के पास इतना पैसे नहीं थे, इसलिए कहाँ पर वो क्वार्टर लिया, एकदम मतलब जहाँ पर कह सकते हैं गरीबी से बदतर से बदतर जहाँ पर गरीबी था वहाँ पर वो लोग क्वार्टर लिया मुनिच में। He had not interest in learning the dates of history from the heart, और बिल्कुल दिल से उसको जो हिस्ट्री मतलब इतिहास की तिथि जो होती है, बिल्कुल आप लोगों को भी नहीं होगा कि इतिहास में कब क्या हुआ याद करने में तो बहुत किसी को बोरिंग लगता होगा, तो उनको बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था, ठीक है, इतिहास का डेट्स याद करने में। लेकिन हाँ, उसको मैथ्स में साइंस में बहुत इंटरेस्ट था। He did not mind the bad food and lack of comfort, but he hated the atmosphere slum violence. He did not mind the bad food, मतलब अगर उसको खाना खराब खाना भी मिल जाता तो उसको भी उसको बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं। एंड लैक ऑफ कंफर्ट, उसे कंफर्ट भी नहीं है, ठीक है, कोई किसी की ऐसे भी रह रहा है पढ़ रहा है, उसको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, वहाँ पर जो उसे डिस्टर्बेंस था, स्लम एरिया का जो वायलेंस था, वहाँ पर जो मतलब हल्ला गुल्ला होता था, वो बिल्कुल दिक्कत हुआ क्योंकि उसको डिस्टर्ब करता था, ठीक है। उसको खुद कंफर्ट ना मिले, खुद को आराम ना मिले, ठीक है, अच्छा खाने को भी नहीं दे, कोई दिक्कत नहीं, बट जब हम जहाँ वो रहता था वहाँ पर वायलेंस ज़्यादा था, शोर शराबा ज़्यादा था, इसलिए उसे वो, वो चीज़ पसंद नहीं था क्योंकि वो पढ़ने वाले विद्यार्थी थे। Apart from books his only comfort was music, और मतलब उसको सबसे ज़्यादा कंफर्ट किसमें लगता था, किताब पढ़ने में, और उसको छोड़ करके सिर्फ उसे म्यूजिक सुनना ही अच्छा लगता था, ठीक है। मतलब पढ़ाई के अलावा अगर कुछ करता था तो म्यूजिक सुनता था। He played his violin regularly, उसके पास एक वायलिन था जिसे वो प्ले कर, किया करता था। He loved his cousin Elsa and friend Yuri, ठीक है, वो अपने जो बहन है, सॉरी हाँ, अपना कज़न को, कज़न एल्सा को और दोस्त यूरी को प्यार करता था, मतलब उसके करीबी लोग थे कह सकते हो। Albert Einstein was highly genius in mathematics and greatly interested in science, specially physics, ठीक है। He was highly genius in किसमें, मैथमेटिक्स में, एंड ग्रेटली इंटरेस्ट, बहुत ज़्यादा उसको इंटरेस्ट था किसमें, साइंस में, स्पेशली फिजिक्स में खास करके। तो ये था उनका दोस्तों कैरेक्टर स्केच, ठीक है, समझ लो एक बार। देखो क्या है next sketch, character sketch of Abdul Kalam, ये भी पूछा सकता है आप लोग का। और ये जो भी सवाल दोस्तों मैं बता रहा हूँ ये पाँच नंबर में पूछा सकता है, ये भी पाँच नंबर का था, ये भी पाँच नंबर का अगर आएगा तो। तो सुन लो क्या है, he was a great scientist and also the fourteen president of India. He was a great scientist, आपको पता ही है कि अब्दुल कलाम जी, एपीजे अब्दुल कलाम जी जो थे, ठीक है, अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम, वो बहुत बड़े साइंटिस्ट थे हम लोग भारत के। एंड द फोर्टीन प्रेसिडेंट, हमारे देश के राष्ट्रपति भी बने थे। कितना राष्ट्रपति? चौदहवां राष्ट्रपति बने थे। He was born in middle class Muslim family, ठीक है, उनका जन्म मिडिल क्लास मुस्लिम फैमिली में हुआ था। His father Jainulabdeen was not highly educated, उनके पिताजी बहुत ज़्यादा क्वालिफाइड एजुकेटेड नहीं थे, शिक्षित नहीं थे, but he was a genius and kind person, but वो एक मतलब वो बहुत ही जीनियस और दयालु पर्सन थे, काइंड पर्सन, अच्छे पर्सन थे, ठीक है, अच्छे आदमी थे। He was not rich but provided a secure childhood to Abdul and his siblings, और उनके पास वो बहुत ज़्यादा बड़े आदमी नहीं थे, अमीर आदमी नहीं थे, बट उन्होंने कभी भी अपने बेटों के साथ समझौता नहीं किया कि हाँ इसको अच्छी शिक्षा नहीं देंगे, सबको अच्छा शिक्षा दिया, मतलब प्रोवाइडेड ए सिक्योर चाइल्डहुड, मतलब कह सकता है ना कि एक सिक्योरिटी वाला बचपन दिया कि हाँ पढ़ो अच्छे से। Abdul and his siblings. Kalam earn his first wages by working as a helping hand to his cousin. क्या बोल रहा है, Kalam earn his first wages by working as helping hands. Wages मतलब पहली कमाई उनका कब हुआ था, by working as a helping hand, मतलब हेल्पिंग, हेल्प करके किनको, उनके कजन को, ठीक है, उनके कजन को हेल्प करके उनको पहली कमाई होती। क्या किए थे वो, न्यूज़पेपर डिस्ट्रीब्यूट करते थे, उनके कजन जो थे उनको वहाँ पर हेल्प करते थे अब्दुल कलाम। शमसुद, अ, किसको, helping hand his cousin Shamsuddin who distributed newspaper in Rameswaram, जो रामेश्वरम में न्यूज़पेपर बेचते थे। आगे तो क्या है, in this childhood, in his childhood he had three close friend. बचपन में उनके तीन दोस्त थे, कौन कौन, एक रामानंद शास्त्री, एक अरविंदम एंड एक शिव प्रकाशन, तीन दोस्त थे उनके। Abdul was also greatly influenced by his science teacher, आप यहाँ पर क्या है, शिव सुब्रमण्यम लेयर, ठीक है, तो ये उनके साइंस टीचर, उनसे वो बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड थे। And he learn the lesson of breaking social barriers from him. जो सोशल बैरियर्स है ना, हिंदू मुस्लिम का, जात पात का, ऊंच नीच का, ये उन्हीं से वो चीज़ वो तोड़ने सीखे थे। हाँ ये समाज में बुराई है, इस चीज़ को वो सीखे थे किनसे, अपनी जो साइंस टीचर है उनसे, शिव, अ, शिव सुब्रमण्यम से, ठीक है। तो ये चीज़ था उनका कैरेक्टर, अच्छे से पढ़ लो कैसे थे। और यही चीज़ है, describe Santosh childhood, how was, uh, uh, she different from others, यहाँ पर सी होगा, हाउ वाज सी, ठीक है, एस एच आर नहीं एस एच ई होगा, how was she different from others. तो देखो क्या है, Santosh Yadav an Indian mountaineer, she was born in small village of Joniawas, ठीक है। मैंने आप लोगों को संतोष यादव का कैरेक्टर स्केच दिया है, बहुत हद तक उस, वो आंसर यहाँ पर मैच कर जाएगा, ठीक है।
तो आप लोग सुने होंगे, पहले मैंने पढ़ाया था, संतोष या-, संतोष यादव की एक लड़की थी, ठीक है, मा-, मत मान लेना कि लड़का था। An Indian mountaineer, she was born in the small village of Joniawas. Next क्या बोल रहा है, ऑफ रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट इन हरियाणा। कहाँ, कौन डिस्ट्रिक्ट से? रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट हरियाणा से। एक बहुत ही छोटा सा गाँव था, अ, जोनियावास, वहाँ के रहने वाली थी। Her parents were wealthy landlords, उसके जो पिताजी मतलब माता पिता थे बहुत ही मतलब धनी कर सकते हैं, जमींदार टाइप के थे। She was only sister of five brothers, और वो क्या पाँच भाइयों में से एक अकेली बहन थी। She was a highly ambitious girl, बहुत ही एम्बिशियस गर्ल थी, मतलब जीवन में कुछ अच्छा करना चाहती थी। She use to live her life as per her own terms and condition, मतलब अपना लाइफ वो अपने तरीके से जीना चाहती थी, जीती थी, ठीक है। She preferred to wear shorts as compare to traditional Indian dresses, और वो क्या, वो छोटे कपड़े ज़्यादा पसंद पहनना पसंद करती, वेयर शॉर्ट्स मतलब शॉर्ट्स टाइप के कपड़े, as a as compare traditional Indian dress, मतलब इंडियन ड्रेस में जो ट्रेडिशनल ड्रेस है, कुर्ती साड़ी, उसको उनको छोड़ कर वो शॉर्ट्स कपड़े पहना करती थी, ज़्यादा मतलब प्रीफर करते थे। She oppose her family for early marriage and enrolled herself in a school in Delhi, ठीक है। और अपनी जो ब-, मतलब कम एज में ही शादी को वो अपोज की और अपने आप को स्कूल के, दिल्ली के स्कूल में एडमिशन करवा ली अपना, ठीक है। तो ये था उनका चीज़। आगे देखो क्या है next question, what were Albert Einstein contribution to the world of science and humanity, और how was Einstein a scientific genius and world citizen, ठीक है। मैंने आप लोगों को आइंस्टाइन के बारे में इससे पहले ही वीडियो बनाया था, तो उसी के आधार पर ये आंसर मैंने लिखा। देखिए, क्योंकि एक आंसर आप पढ़ लोगे उससे समझ कई सवाल आप कर सकते हो। तो क्या है, Albert Einstein was highly genius in mathematics and greatly interested in science and specially in physics, ये तो मैंने आपको बताया। He worked on relativity, light, motion of particles, electrodynamics of moving body and energy, इन सब चीज़ों पर वो काम किया। किस किस पर? रिलेटिविटी पर, लाइट पर, मोशन ऑफ पार्टिकल्स पर, electrodynamics of moving bodies and energy, ये सारी चीज़ों पर काम किए। He also establish a formula, uh, to describe the relationship between mass and energy, जो कि काफ़ी फेमस हुआ। क्या, mass energy equation E equal to जो एम सी स्क्वायर होता है, उसको भी आप लोग यहाँ पर इंगित कर सकते हो, लिख देना इसके बाद। He also develop the theory of relativity. He remain activity, he remains actively involve in politics, और पॉलिटिक्स में भी इन्वॉल्व थे। To assert what was right for the future, और इस बात पर जोर देने के लिए पॉलिटिक्स में क्यों इन्वॉल्व थे, इस बात पर जोर देने के लिए कि the future of the earth and common people, ठीक, मतलब द फ्यूचर ऑफ इस पृथ्वी का भविष्य और जो कॉमन आदमी थे उनके, अ, फ्यूचर के लिए वो क्या पॉलिटिक्स में भी इन्वॉल्व रहे। Thus he was world genius, और इसलिए वो वर्ल्ड जीनियस है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हम लोग का, और क्या है कि describe how Prashant reaches his village after the super cyclone. Super cyclone के बाद प्रशांत अपने गाँव कैसे पहुँचता है उस पर आपको बताना है। देखो क्या है, he took a long stick and started on the 18 kilometres long and difficult journey to his village. वो क्या लिया, एक लंबी छड़ी ली, छड़ी लिया और जो 18 किलोमीटर लंबा बहुत ही खतरनाक मतलब डिफिकल्ट रास्ता में अपना जर्नी शुरू कर दिया।
There was water everywhere, चारों तरफ, क्यों साइक्लोन आया था, पूरा पानी उसे भर भर गया था। There was water everywhere, ठीक है, चारों तरफ पानी था। He had to use his stick to locate the road, क्योंकि चारों तरफ पानी से भरा हुआ, उसको पता ही कहाँ रोड है, तो अपने लकड़ी से क्या करता, देखता कहाँ गड्ढा है, कहाँ पानी है, इस तरह से चल चल कर आता था। He had use he had to use his stick to locate the road. He lost the road and had to swim. और he lost the road and कहीं कहीं दोस्तों उसको मतलब रोड भी नहीं मिलता तो कहाँ वो स्विम करके मतलब तैर करके आगे बढ़ता था। होता था ना कहीं कहीं बहुत ज़्यादा पानी है तो वहाँ पर तैर करके उसको आगे बढ़ना पड़ता था। After some distance he found two friends of his uncle, और कुछ दूर आगे बढ़ने के बाद अपने पिताजी के दो दोस्त मिले उनको, ठीक है, अपने अपने अंकल के दो दोस्त मिले। They decided to move ahead together, ठीक है, और वो क्या डिसाइड किया कि एक चलो एक साथ आगे बढ़ते हैं। They had to push away many human bodies floating in the water, और उन्हें क्या बहुत से मतलब ह्यूमन बॉडीज जो मर चुके थे पानी में तैर रहे थे उनको हटा के आगे बढ़ना पड़ रहा था। इतना खतरनाक मोमेंट था। तो ये था दोस्तों इस प्रकार, and like that Prashant reached his place. तो इस प्रकार से दोस्तों इसका आंसर हो गया। और सभी को शेयर कर देना ताकि सभी को जानकारी मिले, ठीक है। और मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं आप सभी के एग्जाम के लिए। बस पढ़ लो अच्छे से, समझ लो चीज़ों को आप, ताकि एग्जाम में लिख सको। और मैंने लेटर पर करा दिया, वीडियो आप लोगों को बना दिया है, आप एप्लीकेशन पर भी बना दिया है, तो अच्छे से लोग कर देख लेना ताकि एग्जाम में बढ़िया कर पाओ। मेरी सारी शुभकामनाएं आप सभी के साथ। Love you all, thank you love you. अभी के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।